हेलो फ्रेंट्स आज हम बनाने वाले हैं पनीरोल पनीरोल बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक पैन में डाला है ओयल और फिर डाला मैंने ओनियन ओनियन डालने के बाद मैं डालती हूँ इसमें सिमला मिर्च अब डालेंगे हम सेजवान चटनी टेमेटर सॉस टेमेटर सॉस डालने के बाद हलका सा मैं इसको मिक्स कर दूँगी इन सबजियों को अब एड़ करेंगे हम इन सबजियों में पनीर पनीर को अच्छे से मिक्स करने के बाद अब पनीर रोल की सबजी रेड़ी हो गई है अब हम इसे निकाल लेंगे और अब बनाएंगे हम पनीर रोल के लिए रोल पनीर रोल को बनाने के लिए आपको रोल के लिए मैदा भी यूज़ कर सकते हैं लेकिन मैंने आटा यूज़ करा हैं और अब हम बनाना स्टार्ट करते हैं अब हम यह फोल्ड कर लेंगे लच्छा बनाने के लिए रोटी को अब हम फिर से रोटी को बे लेंगे अब हमने रोल को डाल दिया है तवे में अब इसे हलका सा गोल्डन ब्राउन कलर आने तक सेखे अब रोटी पे जो हमने मिक्षर सबजी वाला दिया है मिक्षर था पनीर मिक्षर उसे लगाएं और रोल बनाएं तो फ्रेंड्स देखे अब हमारा पनीर रोल रेडी हो चुका है आप बनाएं बहुत टेस्टी लगेगा आपको और आप अपने बच्छों को लंच में भी यह दे सकते हैं तंक यू गाइस झाल झाल